स्वागत है आपका। इस प्लेलिस्ट में हम चैप्टर नंबर वन के सारे examples को डिस्कस करेंगे। एक्सरसाइज क्वेश्चंस के लिए अलग प्लेलिस्ट है और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस और सैंपल पेपर्स के लिए भी अलग प्लेलिस्ट है। तो पिछली वीडियो में हमने जहाँ तक कवर कर लिया था, अब उसके आगे कंटिन्यू करते हैं examples को। चैप्टर नंबर वन का एग्जाम्पल नंबर फाइव सॉल्व करते हैं। Find the decimal expansion of ten upon three, seven upon eight and one upon seven. तो इस क्वेश्चन के अंदर हमें तीन फ्रैक्शंस दे रखे हैं और हमने इन तीनों फ्रैक्शंस की डेसिमल एक्सपेंशन निकालनी है। मतलब न्यूमरेटर को जब डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने के बाद क्या आएगा वो फाइंड करना है। सिंपल डिवीजन करनी है। तो चलो एक एक करके तीनों नंबर्स को डिवाइड करते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमें नंबर दे रखा है टेन अपॉन थ्री, तो टेन को हमने थ्री से डिवाइड करना है। वैसे तो डिवाइड करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, फिर भी मैं एक बार आपको बता देता हूँ। तो पहले three multiply by three is equal to nine, तो टेन में से नाइन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन आता है। अब देखो जो वन है वो थ्री से छोटा है, तो इसलिए यहाँ पे हमें डेसिमल पॉइंट लगाना पड़ेगा। जैसे ही आप डेसिमल पॉइंट लगाओगे आपको एक ज़ीरो लगाने की परमिशन मिल जाएगी। तो वन और ज़ीरो अब ये बन गया टेन, फिर दोबारा थ्री पे जाएगा, three into three is equal to nine, ten में से नाइन को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वन बचता है। अब वन तो थ्री से छोटा है, लेकिन क्योंकि डेसिमल पॉइंट पहले ही लग चुका है तो एक ज़ीरो लगाना आपको अलाउड है, एक ज़ीरो आप लगा सकते हो। ज़ीरो लगाते ही ये टेन बन जाएगा, फिर थ्री से जाएगा, three into three is equal to nine, ten minus nine one, ये यहाँ पे रिमाइंडर वन आ रहा है, वन फिर से थ्री से छोटा है, पर क्योंकि डेसिमल पॉइंट लग चुका है तो एक ज़ीरो आप लगा सकते हो, फिर से टेन बन जाता है, three into three is equal to nine, फिर से सब्ट्रैक्ट करके बना रहा है। तो ये वाली प्रोसेस ना बार बार चलती ही जाएगी। तो ये बनेगा three point three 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 and so on, चलता ही जाएगा। तो टेन को जब आप थ्री से डिवाइड करते हैं तो डेसिमल एक्सपेंशन में आता है three point three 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 and so on. क्योंकि ये वाला डिजिट ही बार बार रिपीट होता जा रहा है, इसलिए थ्री के ऊपर ऐसे बार लगा सकते हैं। और वैसे तो क्वेश्चन में पूछा नहीं गया, लेकिन फिर भी आप बता देना कि ये non terminating and repeating decimal है। जिस क्वेश्चन के अंदर ना डिवीजन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, मतलब रिमाइंडर जीरो आता है, कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है, तो वो होता है टर्मिनेटिंग डेसिमल। टर्मिनेट होने का मतलब खत्म हो जाना, डिवीजन की प्रोसेस का खत्म हो जाना। यहाँ पे डिवीजन की जो प्रोसेस है वो खत्म हो ही नहीं रही है, इसीलिए हमने लिखा है नॉन टर्मिनेटिंग। और रिपीटिंग इसलिए क्योंकि एक डिजिट है वो बार बार ही रिपीट होता जा रहा है। यहाँ पे रिपीटिंग ब्लॉक में सिर्फ एक ही डिजिट है, इसलिए ये वाला non terminating and repeating decimal है।
सेकेंड पार्ट में हमें नंबर गिवन है सेवन अपॉन एट। तो देखो सेवन को एट से डिवाइड करते हैं। अब जो सेवन है वो एट से छोटा है, तो स्टार्टिंग के अंदर ही पहले आपको डेसिमल पॉइंट लगाना पड़ेगा। जैसे ही आप जीरो लिख के डेसिमल पॉइंट लगाओगे तो आपको एक जीरो लगाने की परमिशन मिल जाएगी। अब ये बन जाता है सेवेंटी, तो eight multiply by eight is equal to sixty four. Seventy में से सिक्सटी फोर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिमाइंडर में सिक्स बचेगा। अभी जो सिक्स है वो एट से छोटा है, तो क्योंकि डेसिमल पॉइंट पहले ही लग चुका है तो एक जीरो आप लगा सकते हो, तो ये सिक्स के बन जाता है। अब eight into seven is equal to fifty six, subtract करने के बाद फोर आता है, फोर फिर से एट से छोटा है, पर क्योंकि डेसिमल पॉइंट लग चुका है तो एक जीरो आप लगा सकते हो। फिर eight into five is equal to forty, तो कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है, यहाँ पे रिमाइंडर जीरो आ रहा है। तो सेवन को एक से डिवाइड करो तो आता है zero point eight seven five, zero point eight seven five. क्योंकि डिवीजन की प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, इसका मतलब ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है। टर्मिनेट होने का मतलब होता है खत्म हो जाना, डिवीजन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाना। तो सेवन अपॉन एट की वैल्यू है जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव और ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है। नेक्स्ट थर्ड पार्ट पे आते हैं। थर्ड पार्ट में हमें नंबर गिवन है वन अपॉन सेवन, तो वन को बीच में रख के सेवन से डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं। अब देखो वन सेवन से छोटा है तो स्टार्टिंग के अंदर ही आपको डेसिमल पॉइंट लगाना पड़ेगा। डेसिमल पॉइंट लगाते ही आपको एक जीरो लगाने की परमिशन मिल जाएगी, तो ये बन जाता है टेन। अब seven into one is equal to seven, तो टेन में से सेवन को सब्ट्रैक्ट किया, हमारे पास बचा थ्री। अब थ्री क्योंकि सेवन से छोटा है, लेकिन डेसिमल पॉइंट आप पहले ही लगा चुके हो तो एक जीरो आप लगा सकते हो। तो थ्री इंटू थ्री और जीरो मिलके अब थर्टी बन जाता है। तो seven into four is equal to twenty eight, thirty में से ट्वेंटी एट को सब्ट्रैक्ट किया तो टू आ गया। फिर से आपने एक ज़ीरो लगानी है क्योंकि डेसिमल पॉइंट लग चुका है तो एक ज़ीरो लगाना आपको अलाउड है। अब seven into two is equal to fourteen, twenty में से फोर्टीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिक्स बचेगा। सिक्स फिर सेवन से छोटा है तो डेसिमल पॉइंट लगाओगे एक और ज़ीरो लगा पाओगे, सिक्स सिक्सटी बन जाता है ये। फिर seven into eight is equal to fifty six, subtract करके फोर आया, जीरो लगाई फोर्टी बन गया। Seven into five is equal to thirty five, subtract करके फाइव आया, एक और जीरो लगा के फिफ्टी बन गया। Seven into seven is equal to forty nine, subtract करके फिर वन आ जाता है। देखो स्टार्टिंग भी वन से ही हुई थी और यहाँ तक पहुंचने के बाद दोबारा से वन आ गया। इसके बाद अब ये सारे के सारी प्रोसेस और ये सारे के सारे डिजिट से वापस रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो इसलिए हमने इनके ऊपर अगले स्टेप में बार लगा दिया है। तो वन को सेवन से डिवाइड करके आता है zero point one four two eight five seven bar. क्योंकि ये भी डिवीजन की प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो रही है, ये बार बार ऐसे ही रिपीट होता रहेगा, इसका मतलब ये non terminating and repeating decimal है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर सिक्स पे आते हैं। Show that 3.142678 is a rational number. हमें क्वेश्चन में एक नंबर दे रखा है और हमने प्रूव करना है कि ये वाला नंबर एक रैशनल नंबर है। In other words, express 3.142678 in the form p by q. हमने इस नंबर को p by q की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, where p and q are integers and q is not equal to zero. P और q ये दोनों इंटीजर्स होने चाहिए और q की वैल्यू ज़ीरो के अलावा कोई और नंबर होना चाहिए, क्योंकि डिवीजन में डिनोमिनेटर में कभी भी ज़ीरो नहीं आ सकता। चलो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले तो जो हमें क्वेश्चन में नंबर दे रखा है आप उस नंबर को एज it is लिखोगे। अब हमने इस नंबर को p by q की फॉर्म में कन्वर्ट करना था, तो देखो यहाँ पे डेसिमल पॉइंट है ना, इस डेसिमल पॉइंट को जब आप हटाओगे तो डिनोमिनेटर में वन लगाना पड़ेगा, और क्योंकि डेसिमल पॉइंट के आगे one two three four five six six digit है, तो आप वन के आगे सिक्स जीरोस लगाओगे। यहाँ से हमने बस डेसिमल पॉइंट को हटाया, जैसे ही आप डेसिमल पॉइंट को हटाओगे नीचे वन लगाओगे, और क्योंकि डेसिमल पॉइंट के बाद आगे सिक्स डिजिट्स है तो वन के आगे आपने सिक्स जीरोस लगा देनी है। तो ये पी बाई क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। Since 3.142678 can be expressed in the form of p by q, therefore it is a rational number. ये क्वेश्चन के अंदर हमें जो नंबर दे रखा था, क्योंकि हम इस नंबर को p by q की फॉर्म में कन्वर्ट कर पा रहे हैं, इसका मतलब ये वाला नंबर एक रैशनल नंबर है। कोई भी ऐसा नंबर जिसे p by q की फॉर्म में लिखा जा सकता हो, वो वाला नंबर एक रैशनल नंबर होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर सेवन पे आते हैं। Show that 0.3333 and so on which is equal to 0.3 bar. ये वाला जो नंबर है, क्योंकि इसके अंदर थ्री वाला डिजिट, ये वाला डिजिट बार बार रिपीट होता जा रहा है, तो इस नंबर को 0.3 के ऊपर बार लगा के ऐसे लिख सकते हैं। जो भी डिजिट या डिजिट्स रिपीट हो रहे होते हैं ना, उनके ऊपर हम बार लगा देते हैं। Show that 0.3 bar can be expressed in the form of p upon q. हमने प्रूव करना है कि ये वाला जो नंबर है ना, इस नंबर को p by q की फॉर्म में लिखा जा सकता है, where p and q are integers and q is not equal to zero. और जब हम इसे p by q की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो p और q अलग अलग इंटीजर्स होने चाहिए और डिनोमिनेटर में ज़ीरो के अलावा कोई और नंबर होना चाहिए। चलो कन्वर्ट करने की प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। देखो स्टेप नंबर वन तो ये होगा, जो भी आपको नंबर दे रखा है ना, उस नंबर को आपने x मान लेना है। तभी हमने फर्स्ट लाइन में लिखा है let x is equal to zero point three bar. अगले स्टेप में आप इस नंबर को एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखोगे। देखो बार के नीचे सिर्फ एक ही डिजिट है ना, इसका मतलब ये वाला डिजिट बार बार रिपीट होता जा रहा है। रिपीटिंग ब्लॉक में सिर्फ एक ही डिजिट है।
ये जिसके ऊपर बार लगा होता है ना, इसे बोलते हैं रिपीटिंग ब्लॉक। ये रिपीटिंग ब्लॉक है। तो एक्सपेंडेड फॉर्म में ये बन जाता है zero point three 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 and so on. आप जितने चाहो उतनी बार थ्री लिख सकते हो और इसे हम इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। अब देखो, दोनों तरफ आपने ना टेन से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि बार के नीचे सिर्फ एक ही डिजिट था ना, इसलिए टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अगर बार के नीचे दो डिजिट्स होते तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, अगर बार के नीचे तीन डिजिट्स होते तो वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं। बार के नीचे क्योंकि सिर्फ एक ही डिजिट है इसलिए टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। इस ये जो छोटी सी लाइन है ना, इसे बार कह रहे हैं। बार के नीचे जितने डिजिट्स होते हैं वन के आगे उतने जीरोस लगा के आपने मल्टीप्लाई करना होता है। तभी हमने लिखा है multiplying both sides by ten. X को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा टेन एक्स, और यहाँ पे जैसे ही आप इस नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो डेसिमल पॉइंट एक स्टेप आगे शिफ्ट हो जाएगा। जब आप इस नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जो डेसिमल पॉइंट है ये एक स्टेप आगे शिफ्ट हो जाएगा, तभी बन जाता है three point three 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 and so on. ये हमारे इक्वेशन नंबर टू है। अब ध्यान से ऑब्जर्व करो, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में डेसिमल पॉइंट के बाद वाले जो डिजिट्स है ना वो एग्जैक्टली सेम है। यहाँ पर भी डेसिमल पॉइंट के बाद थ्री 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 आ रहा है और यहाँ पर भी डेसिमल पॉइंट के बाद थ्री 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 आ रहा है। जैसे ही ये हो जाएगा ना, मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद वाले डिजिट्स सेम हो जाते हैं, तब आपने इन दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट कर देना होता है। तभी हमने लिखा है subtracting equation one from equation two. ये बड़ी वाली इक्वेशन में से छोटे वाले इक्वेशन को आपने सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो हमने इक्वेशन नंबर टू को दोबारा से लिखा, उसके नीचे इक्वेशन नंबर वन को लिखा। अब हम इन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। देखो टेन एक्स में से एक एक्स अगर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो नाइन एक्स रह जाएगा। अब यहाँ पे डेसिमल पॉइंट के बाद वाले डिजिट्स तो सेम है, तो डेसिमल पॉइंट के बाद वाला पोर्शन ये सब आपस में एक दूसरे को पूरी तरह से कैंसिल आउट कर लेते हैं, सिर्फ ये रह जाता है three minus zero is equal to three. ये जो नाइन है ये एक्स के साथ मल्टीप्लिकेशन में है, ये उस तरफ जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ जाती है थ्री अपॉन नाइन। अब थ्री से ये डिवाइड हो रहा है तो हमने ना हमेशा लोएस्ट फॉर्म में लेके आना होता है, मतलब नंबर्स अगर आपस में डिवाइड हो रहे हो तो उनको डिवाइड करके लोएस्ट फॉर्म में लिखना होता है। ये दोनों ही थ्री से डिवाइड हो रहे हैं तो थ्री से कटिंग करके बन जाता है वन अपॉन थ्री। तो ये हमारा आंसर है। हमें क्वेश्चन में दे रखा था ये वाला नंबर कि इसे पी बाई क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करना था, ये हमने इसे पी बाई क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, जहां पे पी की वैल्यू वन है और क्यू की वैल्यू थ्री है। तो zero point three bar is equal to one upon three, this is the answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एग्जाम्पल नंबर एट को सॉल्व करते हैं। Show that 1.272727 and so on which can be written as 1.27 bar can be expressed in the form P upon Q. हमें क्वेश्चन में एक नंबर दे रखा है 1.272727 एंड सो ऑन, और इसे शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं 1.27 और ये 27 के ऊपर बार लगा देते हैं क्योंकि ये दोनों डिजिट्स ही बार बार रिपीट होते जा रहे हैं। और हमें क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि प्रूव करो, शो that, prove करो कि ये वाला जो नंबर है इसे p by q की फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है, मतलब इस नंबर को p by q की फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है, where p and q are integers and q is not equal to zero. ये p और q integers होने चाहिए और डिनोमिनेटर में कोई नॉन जीरो नंबर होना चाहिए क्योंकि q की वैल्यू कभी भी जीरो के इक्वल नहीं हो सकती। तो बेसिकली हमें एक नंबर दे रखा है जिसे हमने p by q की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। स्टेप नंबर वन ये होता है, जो भी आपको नंबर दे रखा है आप उस नंबर को x के इक्वल एज्यूम कर लोगे। तभी हमने फर्स्ट लाइन में लिखा है let x is equal to 1.27 bar. अभी जो नंबर है ना, अगले स्टेप में हमने इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है। बार के नीचे ये वाले दो डिजिट्स है ना, इसका मतलब ये दोनों डिजिट्स बार बार रिपीट होंगे, तो इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख लिया हमने 1.272727 एंड सो ऑन। आप जितने चाहो उतने बार 27 को लिख सकते हो यहाँ पे। एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखने के बाद इसे आपने इक्वेशन नंबर वन मान लेना है। अब दोनों साइड्स पे हम 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। देखो यहाँ पे बार के नीचे दो डिजिट्स है ना, इसलिए 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अगर बार के नीचे सिर्फ एक ही डिजिट होता तो हम 10 से मल्टीप्लाई करते हैं। अगर बार के नीचे दो डिजिट्स हैं तो आपने 100 से मल्टीप्लाई करना है। अगर बार के नीचे तीन डिजिट्स होते तो आपने 1000 से मल्टीप्लाई करना होता। ये बार के नीचे जितने डिजिट्स होते हैं ना, वन के आगे उतने जीरोस लगाकर आपने दोनों साइड्स पे मल्टीप्लाई करना होता है। क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर ये बार के नीचे सिर्फ दो ही डिजिट्स हैं, इसलिए हम 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं दोनों साइड्स पे। तो लेफ्ट हैंड साइड पे x को जब आप 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो वो बन जाता है 100x, और राइट हैंड साइड पे जब आप 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जो डेसिमल पॉइंट है ना, ये दो स्टेप आगे आ जाएगा, मतलब ये टू और सेवन के बाद यहाँ पे आ जाएगा, इस सेवन और टू के बीच में। इस नंबर को जब आप 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो डेसिमल पॉइंट दो स्टेप आगे चला जाएगा, तभी वो बन जाता है 127.272727। ये डेसिमल पॉइंट के बाद आप जितने चाहो उतनी बार टू सेवन लिख सकते हो। मल्टीप्लाई करने के बाद ये वाली जो इक्वेशन आई है ना, इससे हम इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं।
अब जरा आप ध्यान से देखो, इक्वेशन नंबर वन के अंदर और इक्वेशन नंबर टू के अंदर डेसिमल पॉइंट के बाद वाला जो पोर्शन है ना, वो एग्जैक्टली सेम है। यहाँ पर भी डेसिमल पॉइंट के बाद two seven two seven two seven आ रहा है, और यहाँ पर भी डेसिमल पॉइंट के बाद two seven two seven two seven आ रहा है। जब आपको ऐसी दो इक्वेशंस मिल जाती है ना जिनमें डेसिमल पॉइंट के बाद वाला पोर्शन, डेसिमल पॉइंट के बाद वाला पोर्शन एग्जैक्टली सेम हो जाता है, तब आपने उन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट कर देना होता है। तभी हमने अगले स्टेप में लिखा है subtracting equation one from equation number two. ये जो बड़ी वाली इक्वेशन होती है ना, उसे आपने ऊपर रखना है और पहले वाली इक्वेशन से सब्ट्रैक्ट कर देना है। इन दोनों को ना आपस में सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो 100x में से अगर आप एक x को माइनस करोगे तो 99x बच जाएगा। और यहाँ पे जब आप इन दोनों नंबर्स को लिखोगे ना तो ध्यान रखना है डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट आना चाहिए। इस वाले वन को आपने सेवन के नीचे लिखना है, इधर टू के नीचे या वन के नीचे नहीं लिखना। जब भी आप दो ऐसे नंबर्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे होते हो ना जिनमें डेसिमल पॉइंट्स वाले पॉइंट आ रहा होता है, तो डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट होना चाहिए। अब इन दोनों नंबर्स को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो डेसिमल पॉइंट के बाद वाले सारे डिजिट्स आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे, क्योंकि ये वाले सारे डिजिट्स एग्जैक्टली सेम है। तो सिर्फ ये रह जाएगा 127 और 1। 127 में से 1 को सब्ट्रैक्ट करो तो 126 बच जाता है। अब ये वाला जो 99 है ये x के साथ मल्टीप्लिकेशन में है, ये उस तरफ जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा। तभी हमने अगले स्टेप में लिखा है 126 अपॉन 99। अब यहाँ पे ना आगे डिवीजन हो रही है, 9 से डिवाइड हो जाते हैं, 126 भी 9 से डिवाइड हो जाता है और ये 99 भी 9 से डिवाइड हो जाता है। डायरेक्टली अगर आपने 9 से नहीं डिवाइड करना तो पहले 3 से डिवाइड कर लो, फिर दोबारा 3 से डिवाइड कर लो। नंबर्स को हमेशा लोएस्ट फॉर्म में लिखना होता है, फ्रैक्शंस को हमेशा आपने लोएस्ट फॉर्म में लिखना होता है। अगर डिवाइड हो रहा हो ना तो आपने डिवाइड जरूर करना है, या तो डायरेक्टली 9 से डिवाइड कर दो या फिर पहले 3 से डिवाइड करो, उसके बाद दोबारा 3 से डिवाइड करो, अल्टीमेटली ये नंबर बचेगा 14 अपॉन 11। तो हमने p by Q की फॉर्म में कन्वर्ट करना था, ये आ गया p by Q की फॉर्म में कन्वर्ट हो गए। ये p की वैल्यू है 14 और ये डिनोमिनेटर में q की वैल्यू है 11। तो ये हमें नंबर दे रखा था जिसे p by Q की फॉर्म में कन्वर्ट करना था। तो one upon two, one point two seven bar, इसकी वैल्यू है fourteen upon eleven. This is the answer. Next example number nine के ऊपर आते हैं। सुपर इंपॉर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन ना।
Show that 0.2353535 and so on which can be written as 0.235 bar. ध्यान से नोटिस करो, ये जो बार है ना वो सिर्फ 3 और 5 इन दोनों डिजिट्स के ऊपर है, 2 के ऊपर नहीं है। जब एक्सपेंडेड फॉर्म में भी लिखा हुआ है तो 3 और 5 ये दोनों डिजिट्स हैं जो कि बार बार रिपीट हो रहे हैं। जो 2 है वो रिपीटिंग ब्लॉक के अंदर नहीं है, 2 बार बार रिपीट नहीं हो रहा, ये जो 2 है वो रिपीटिंग ब्लॉक के बाहर है। Show that this number can be expressed in the form P upon Q. हमने प्रूव करना है कि ये वाला जो नंबर है इस नंबर को P by Q की फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है, मतलब इस नंबर को P by Q की फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। Where P and Q are integers and Q is not equal to 0. P और Q ये दोनों इंटीजर्स हैं और हमें पता है कि डिनोमिनेटर में कभी 0 नहीं आ सकता, तो Q की वैल्यू 0 के अलावा कोई और नंबर होगी। चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो आपको क्वेश्चन में नंबर दे रखा है ना, उस नंबर को आपने x मान लेना है। तभी हमने फर्स्ट लाइन में लिखा है let x is equal to 0.235 bar. देखो इससे पहले एग्जाम्पल नंबर 8 के अंदर भी हमें एक नंबर दे रखा था, उससे हमने p by q की फॉर्म में कन्वर्ट किया था। वो अलग टाइप का क्वेश्चन था और ये डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में डेसिमल पॉइंट के बाद जो कुछ भी लिखा हुआ था उस पूरे के ऊपर बार लगा हुआ था। जिसके ऊपर बार लगा होता है ना उसे रिपीटिंग ब्लॉक कहते हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन में डेसिमल पॉइंट के बाद डायरेक्टली रिपीटिंग ब्लॉक था, लेकिन इस क्वेश्चन में ये डेसिमल पॉइंट है और इसे बोलते हैं रिपीटिंग ब्लॉक, उसके बीच में भी एक डिजिट है, तो ये अलग वैरायटी का क्वेश्चन है। इसके अंदर आपको एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। पहले हमें ये वाला जो 2 है ना इसे ठीक करना पड़ेगा, उसके बाद फिर ये वाला जो रिपीटिंग ब्लॉक है इसे ठीक करना पड़ेगा। आपको क्वेश्चन का टाइप क्लियर हो गया? इस वाले क्वेश्चन में डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में भी एक और डिजिट है, जिसकी वजह से इसके अंदर हमें एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ता है। एक क्वेश्चन है उसका आंसर देना। डेसिमल पॉइंट नजर आया आपको, और ये 3 5 जिसके ऊपर बार लगा हुआ है इसे कह रहे हैं रिपीटिंग ब्लॉक। डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में कितने डिजिट्स हैं? एक एक डिजिट है ना, 2, इसलिए पहले आपको 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में अगर 2 डिजिट्स होते तो 100 से मल्टीप्लाई करते। डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में अगर 3 डिजिट्स होते तो 1000 से मल्टीप्लाई करते। क्योंकि डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में सिर्फ एक ही डिजिट है, इसलिए पहले 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। ये हमारा फर्स्ट स्टेप होगा।
उसके बाद ये रिपीटिंग ब्लॉक में दो डिजिट्स है ना, इसलिए अगले स्टेप में फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पहले टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टेन से इसलिए क्योंकि डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में सिर्फ एक ही डिजिट है, और इस वाले हंड्रेड से इसलिए क्योंकि रिपीटिंग ब्लॉक के अंदर दो डिजिट्स आ रहे हैं। चलो सॉल्व करते हैं। स्टेप नंबर वन तो हो गया था, हमें जो नंबर दे रखा था उस नंबर को हमने x मान लिया था। अगले स्टेप में आप इस नंबर को एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखोगे, मतलब ये 0.2 का 0.2 एज इट इज, उसके बाद ये 3 5 है ना, इसके ऊपर बार लगा हुआ है, तो ये दोनों डिजिट्स रिपीट होते जाएंगे, three five three five three five and so on, जितनी चाहो उतनी बार लिख सकते हो। अब अगला स्टेप होगा multiplying both sides by ten. I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि टेन से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि एक डेसिमल पॉइंट और रिपीटिंग ब्लॉक के बीच में एक ही डिजिट है, इसलिए टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो x को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे बन जाता है टेन एक्स, और इस नंबर को जब टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेसिमल पॉइंट एक स्टेप आगे आ जाएगा, तभी बन जाता है two point three five three five three five and so on. इसे हम इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं, ये हमारी इक्वेशन नंबर वन है। अब दोबारा से आपने हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। हंड्रेड से इसलिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं क्योंकि रिपीटिंग ब्लॉक के अंदर दो डिजिट्स हैं, तो आप लिखोगे मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय हंड्रेड। ये टेन एक्स को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थाउजेंड एक्स बन जाता है, और यहाँ पे जब आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ये डेसिमल पॉइंट दो स्टेप आगे आ जाएगा, ये फाइव और थ्री के बीच में आ जाएगा। यहाँ पे जब इस नंबर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल पॉइंट दो स्टेप आगे आ जाएगा, तो ये बन जाता है two thirty five point three five three five three five and so on. ये हमारी इक्वेशन नंबर थ्री है। अब जरा आप ध्यान से देखो तो इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री में इन दोनों के अंदर डेसिमल पॉइंट के जो बाद वाला पार्ट है ना वो एग्जैक्टली सेम है। इन दोनों इक्वेशंस में डेसिमल पॉइंट के बाद वाला पार्ट एग्जैक्टली सेम है। जैसे ही आपको ऐसे इक्वेशंस मिल जाए ना जिनमें डेसिमल पॉइंट के बाद वाला पार्ट एग्जैक्टली सेम होता है, तो आपने उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देना होता है। तो अगले स्टेप में हम इन दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट करेंगे, मतलब इक्वेशन नंबर टू को इक्वेशन नंबर थ्री में से सब्ट्रैक्ट करना है। तभी अगले स्टेप में हमने लिखा subtracting equation two from equation number three. तो ये इक्वेशन नंबर थ्री को हमने लिखा, इक्वेशन नंबर टू को, दोनों को दोबारा से लिखा। अब इन्हें सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। ये वन थाउजेंड में से अगर टेन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वन थाउजेंड एक्स में से अगर टेन एक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी एक्स बचेगा। और यहाँ पे एक बात का और आपने ध्यान रखना है, जब भी आप दो ऐसे नंबर्स को लिखते हो ना जिनमें डेसिमल पॉइंट आ रहा होता है, तो डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट ही लिखना है। ये वाला जो टू है उसे आपने फाइव के नीचे लिखना है, ये थ्री या इस टू के नीचे नहीं लिखना। ध्यान रखना कि डेसिमल पॉइंट के नीचे ही डेसिमल पॉइंट आ रहा हो, एग्जैक्टली नीचे।
अब डेसिमल पॉइंट के बाद वाले सारे डिजिट सेम थे, तो ये सब तो आपस में एक दूसरे को पूरी तरह से कैंसिल आउट कर लेंगे, सिर्फ ये दोनों बचेंगे। 235 में से 2 को सब्ट्रैक्ट करें तो 233 बच जाता है। ये 990 x के साथ मल्टीप्लिकेशन में है, इसे इस तरह भेजेंगे तो डिवीजन में आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ जाती है 233 अपॉन 990। अब इन दोनों नंबर्स की फर्दर आगे और डिवीजन नहीं हो रही है, ये पहले से ही लोएस्ट फॉर्म में है, तो इसका मतलब दिस इज द आंसर। ये हमें क्वेश्चन में नंबर दे रखा था जिसे पी बाई क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करना था, और इस प्रोसेस को फॉलो करके हमने इसे पी बाई क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। This is the answer. Next example number 10 पे आते हैं। Find an irrational number between one by seven and two by seven. देखो one upon seven P by Q की फॉर्म के अंदर है, मतलब ये एक रैशनल नंबर है, और टू बाई सेवन ये भी पी बाई क्यू की फॉर्म में है, मतलब ये भी एक रैशनल नंबर है। तो क्वेश्चन के अंदर हमें दो रैशनल नंबर्स गिवन है और हमने इन दोनों रैशनल नंबर के बीच में लाई करने वाला एक इर्रेशनल नंबर फाइंड करना है। क्वेश्चन के अंदर हमें दो रैशनल नंबर्स गिवन है और हमने इन दोनों के बीच में एक इर्रेशनल नंबर फाइंड करना है। चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। देखो जब भी आपने इर्रेशनल नंबर फाइंड करना है ना, तो पहले तो नंबर्स को आपको उनके डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मतलब ये जो वन बाई सेवन है ना, तो वन को बीच में रख के आपने सेवन से डिवाइड करना है। डिवाइड करके इस फ्रैक्शन को आपने इसकी डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। जो दूसरा नंबर हमें दे रखा है वो टू बाई सेवन है, इस नंबर को भी आपने डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। जैसे टू बाई सेवन है ना, तो टू को बीच में रख के आपने सेवन से डिवाइड करके, कंप्लीटली डिवाइड करके इसको इसकी भी डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। वैसे तो आप डिवाइड कर ही लोगे, फिर भी मैं इन दोनों में से एक आपको बता देता हूँ। आपको एक समझ में आ गई तो दूसरे भी आप ऑटोमेटिकली डिवीजन कर लोगे। तो वन को हमने सेवन से डिवाइड करना था। देखो वन ना सेवन से छोटा है, तो पहले आपको डेसिमल पॉइंट लगाना पड़ेगा। जैसे आप डेसिमल पॉइंट लगाओगे आपको एक ज़ीरो लगाने की परमिशन मिल जाती है, और ये ज़ीरो लगते ही बन जाता है टेन। तो seven into one is equal to seven. Ten में से सेवन को सब्ट्रैक्ट किया तो ये वाला थ्री आता है। थ्री सेवन से छोटा है ना, पर क्योंकि डेसिमल पॉइंट लग चुका है तो आप एक ज़ीरो लगा सकते हो। ज़ीरो लगाते ही वो थर्टी बन जाता है। तो seven multiply by four is equal to twenty eight. Thirty में से ट्वेंटी एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू बचेगा। एक ज़ीरो आपने लगा देनी है क्योंकि डेसिमल पॉइंट लग चुका है, तो ट्वेंटी बन गया। तो seven into two is equal to fourteen. Twenty में से फोर्टीन को सब्ट्रैक्ट करके सिक्स आया, साथ में आप ज़ीरो लगाओगे तो सिक्सटी बन जाएगा। अब seven into eight is equal to fifty six.
सिक्सटी में से फिफ्टी सिक्स को सब्ट्रैक्ट करके फोर आएगा, साथ में जैसे ही आप जीरो लगाओगे तो फोर्टी बन जाएगा। Seven into five is equal to thirty five, फिर सब्ट्रैक्ट करके फाइव आता है, जीरो लगाते ही वो फिफ्टी बन जाता है। Seven into seven is equal to forty nine, subtract करके फिर वन आता है। देखो स्टार्टिंग भी वन से ही हुई थी और इतना लंबा डिवाइड करने के बाद यहाँ पे फिर से वन आ गया, मतलब ये वाली पूरी की पूरी प्रोसेस अब फिर से रिपीट होती जाएगी। तो ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल है, मतलब इसके बाद ना यही वाले सारे डिजिट्स दोबारा दोबारा आते जाएंगे। तो फिर से आपको और आगे डिवीजन करने की जरूरत नहीं है, बस आप इन्हीं डिजिट्स के ऊपर ऐसे बार लगा दोगे। तो वन को सेवन से डिवाइड करके आता है zero point one four two eight five seven bar. Similarly आपने टू बाई सेवन को भी डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। टू को बीच में रख के आपने सेवन से डिवाइड कर देना है, तो डिवाइड करके ये वाले डिजिट्स आ जाएंगे। यहाँ पर भी ना ये नॉन टर्मिनेटिंग है, देखो टू से स्टार्टिंग हुई थी, डिवाइड करके फिर से टू पर ही पहुंच जाते हो। तो इसको और आगे डिवीजन कंटिन्यू करने की जरूरत नहीं है। ये जो डिजिट्स आ गए ना, बस इनके ऊपर आपने बार लगा देनी है। तो ये हमारा पहला स्टेप तो हो गया, जो हमें नंबर्स दे रखे थे ना वन बाई सेवन और ये टू बाई सेवन, हमने इन दोनों को इनके डेसिमल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब हमने इन दोनों के बीच में लाई करने वाला इररेशनल नंबर फाइंड करना था। देखो यहाँ पे डेसिमल पॉइंट के बाद पहले दो डिजिट्स कौन से हैं, फोर्टीन, और यहाँ पे डेसिमल पॉइंट के बाद पहले दो डिजिट्स कौन से हैं, टू और एट, ट्वेंटी एट। तो एक ऐसा नंबर बताओ जो फोर्टीन और ट्वेंटी एट के बीच में हो। फोर्टीन और ट्वेंटी एट के बीच में तो काफ़ी सारे नंबर्स हैं, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, काफ़ी सारे हैं। तो फिफ्टीन को ले लेते हैं, मतलब ज़ीरो पॉइंट वन फोर और ज़ीरो पॉइंट टू एट के बीच में आता है ना ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। अब इसको आपने इररेशनल बनाना है। देखो पहले आप लिखोगे वन फाइव, उसके बाद दोबारा वन फाइव लिखोगे लेकिन फाइव को दो बार लिख दोगे, फिर फिर से आप वन फाइव लिखोगे लेकिन फाइव को तीन बार लिख दोगे। ऐसा करने की वजह से ये बन जाता है एक इररेशनल नंबर। ज़ीरो पॉइंट वन फोर और ज़ीरो पॉइंट टू एट के बीच का एक नंबर सेलेक्ट करना है। आप वन फाइव ले सकते हो, one six, one seven, one eight, one nine, two one, two two, कुछ भी ले सकते हो। पहले आप लिखोगे एक बार ज़ीरो पॉइंट वन फाइव, दोबारा से आपने वन फाइव लिखना है लेकिन फाइव को दो बार लिख देना है। फिर से आपने वन फाइव लिखना है लेकिन फाइव को तीन बार लिख देना है। या तो आप फाइव इंक्रीज करते जाओ या फिर आप वंस को इंक्रीज करते जाओ। ऐसा करके यहाँ पे आपने तीन चार डॉट्स लगा देनी है, तो उससे वो इररेशनल बन जाता है। ये डॉट्स का मतलब है कि ये नॉन टर्मिनेटिंग है, ऐसे चलता ही जाएगा। और ये रिपीटिंग भी नहीं है, क्योंकि देखो पहले फाइव एक बार आ रहा है, फिर दो बार आ रहा है, फिर तीन बार आ रहा है, फिर चार बार आएगा, तो मतलब इस नंबर के ऊपर ऐसे बार नहीं लगाया जा सकता। इसलिए ये वाला नंबर एक इररेशनल नंबर है। हमने एक ही फाइंड करना था इसलिए एक ही लिखा है। आप जितने चाहो उतने नंबर्स लिख सकते हो।
अगर आपने और भी ज़्यादा नंबर्स लिखने हैं ना तो यहाँ पे तीन डिजिट्स लेना स्टार्ट कर दो। फर्स्ट थ्री डिजिट्स कौन से हैं? 142 और यहाँ पे फर्स्ट थ्री डिजिट्स कौन से हैं? 285। अब 142 और 285 के बीच में तो काफ़ी सारे नंबर्स हैं ना, तो उन सारे नंबर्स को लिख के आप किसी भी एक डिजिट को इंक्रीज कर करके इरेशनल बना सकते हो। तो दिस इज द आंसर। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.